Hello friends, welcome to Elite Study. Elite Study के प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आपको पता है, हम अपने कंप्यूटर के एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, the range of electromagnetic spectrum between ten kilo hertz and one giga hertz. ठीक है, यहाँ पे बात करिए जो हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है बेसिकली, जो हम क्या बोलते हैं फिजिक्स में पढ़ते हैं मेनली, पर जो डाटा जब हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं, ठीक है, मोबाइल कम्युनिकेशन या फिर वायरलेस कम्युनिकेशन की बात करते हैं, या फिर जिसको हम क्या बोलते हैं अनगाइडेड मीडियम बोलते हैं ना, तब भी हम क्या पढ़ते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम्स पढ़ते हैं। तो यहाँ पे क्या दे रखी है, एक रेंज दे रखी है कि टेन किलो हर्ट्ज से लेकर वन गीगा हर्ट्ज में कौन सी जो फ्रीक्वेंसी है वो लाई करती है। इंफ्रारेड लाई करती है, रेडियो लाई करती है, ऑडियो फ्रीक्वेंसी लाई करती है, या फिर माइक्रोवेव फ्रीक्वेंसी लाई करती है, है ना। तो याद रखना जो हमारी रेडियो फ्रीक्वेंसी है ये इस रेंज के बीच में लाई करती है। ठीक है, वैसे तो हम बोलते हैं कि जो हमारे थ्री किलो हर्ट्ज से लेकर थ्री गीगा हर्ट्ज तक चलती है, पर अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है वो एग्जैक्ट जो आंसर आ रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो यहाँ पे टेन किलो हर्ट्ज से लेकर वन गीगा हर्ट्ज तक क्या है हमारी रेडियो फ्रीक्वेंसी यहाँ पे लाई करती है। फिर नेक्स्ट आ गया डी आई एक्स स्टैंड फॉर। ठीक है, डी आई एक्स एक्चुअल में एक ग्रुप था तीन मेन कंपनीज का, जिन्होंने क्या किया था, जो ईथरनेट था ना, ठीक है, ईथरनेट हम बोलते हैं लोकल नेटवर्क को, ठीक है, तो ईथरनेट एक्चुअल में हमने क्या किया था, उस इन तीनों कंपनी ने अपना एक ईथरनेट बनाया था, ठीक है, जिसकी जो स्पीड थी वो चली थी उस टाइम पे टेन एम बी पर सेकंड पे। ठीक है, तो ये तीन कंपनी थी, जैसे डी ई सी करके एक कंपनी है, ठीक है, D stand for D E C, उस I stand for Intel and X stand for Xerox. ठीक है, तो यहाँ पे जो आंसर आना चाहिए था वहाँ पे ऑप्शन नंबर वैसे यहाँ पे तो सी करेक्ट है, पर यहाँ पे डिजिटल की जगह डिजिटल लिखा है और कई जगह डी ई सी भी लिखा है इसको। ठीक है, एक्चुअल में ये तीन के हमारी कंपनीज हैं, है ना, जिन्होंने ईथरनेट के ऊपर काम किया था अपना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया इन सी, यहाँ पे बात की है सी लैंग्वेज के अंदर अगर हम लिखेंगे नम, ठीक है, num divided by equal to two, ठीक है, अब इसका मतलब क्या है कि अब जब इसको पूरा का पूरा इवेल्युएट करेंगे तो उस किसके बराबर होगा, तो फर्स्ट ऑप्शन तो गलत है, सेकंड गलत है, थर्ड गलत, तो यहाँ पे आएगा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर आएगा। ठीक है, कि हम जब भी नम स्लैश इक्वल टू का मतलब क्या होता है, नम के अंदर क्या पास होगा, नम डिवाइडेड बाई टू। ठीक है, तो यहाँ पे जो इस एक्सप्रेशन को हम मतलब फर्दर एक्सपैंड करेंगे ना, तो एक्सपैंड करके हमारा जो ऑप्शन नंबर डी है वैसा ये बनेगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया the source code created by a programmer. जब एक प्रोग्रामर किसी कोड को क्रिएट करता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, प्रोग्राम बोलते हैं। ठीक है, तो सोर्स कोड एक्चुअल में होता क्या है, प्रोग्राम होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या ऑप्शन में हमारा बी करेक्ट आंसर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, the shortcut key for moving to the beginning of the Word document. ठीक है, अगर मुझे सबसे स्टार्टिंग में जाना होगा अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में तो मैं कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करूँगा। ठीक है, फर्स्ट लिखा है कंट्रोल शिफ्ट होम, सेकंड लिखा है कंट्रोल प्लस होम, थर्ड लिखा है शिफ्ट प्लस होम और फोर्थ लिखा है अल्ट कंट्रोल प्लस होम। ठीक है, अब मुझे क्या करना है, जाना है मुझे बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट जाना है। ठीक है, तो बिगिनिंग ऑफ द डॉक्यूमेंट जाने के लिए हम यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस होम का। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी आएगा करेक्ट आंसर।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, which register keep the track of the next instruction to be executed. ठीक है, यहाँ पे बात की है माइक्रो प्रोसेसर के अंदर हमें पता है डिफरेंट डिफरेंट क्या होते हैं, रजिस्टर्स होते हैं। तो उन्हीं में से एक रजिस्टर होता है जो ये करता है, हमें पता है अब प्रोग्राम क्या होता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन होती हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल हम ले लेते हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ पे मान लो कि ये सारी की सारी क्या है, इंस्ट्रक्शन चल रही है। इंस्ट्रक्शन वन आ गया, टू आ गई, थ्री आ गई, फोर आ गई, फाइव आ गई, ऐसे ऐसे करके क्या कर रही है इंस्ट्रक्शन। इंस्ट्रक्शन से मिलकर क्या बनता है, हमारा पूरा पूरा प्रोग्राम बनता है, है ना। अब क्या हो रहा है, इन्होंने बोला है कि ऐसा कौन सा रजिस्टर है, अब मान लो जो मेरी फर्स्ट इंस्ट्रक्शन है इसको माइक्रो प्रोसेसर क्या कर रहा है, एग्जीक्यूट कर रहा है। ठीक है, तो जो सेकंड इंस्ट्रक्शन आएगी इसके बाद, ये इसको कैसे लगेगा पता कि मुझे सेकंड इंस्ट्रक्शन आएगी इसके बाद, है ना। तो ऑब्वियसली कोई ना कोई जो रजिस्टर होगा जो इसको आइडेंटिफाई कर रहा होगा, इसको मतलब लोकेट कर रहा होगा इसको, या फिर पॉइंट कर रहा होगा बेसिकली कि भाई इसके बाद इसका नंबर आएगा, है ना। तो उस रजिस्टर का उन्होंने नाम पूछा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चन में ये लिखा था which register keep the track of the next instruction. ठीक है, तो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के बारे में कौन अपने अंदर आ, मतलब नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन के बारे में बेसिकली बोला कि कौन बताता है, है ना। तो ये आता है हमारा प्रोग्राम काउंटर। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास पी ओ एल। ठीक है, पी ओ एल पूछा है किस टाइप की लैंग्वेज है ये हमारी, लो लेवल लैंग्वेज है, असेंबली लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है, या फिर एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। ठीक है, तो जो हमारा पी ओ एल है एक्चुअल में ये हमारी हाई लेवल लैंग्वेज है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या आएगा हमारा, सी करेक्ट आंसर आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास द वोल्टेज करंट रेजिस्टेंस. ठीक है, अब बोला है कि हमारा वोल्टेज करंट और रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस होता है। ठीक है, जो हम एक्चुअली में जो हम फिजिकल लेयर पढ़ते हैं ना, तो उसमें जो हमारे मल्टीपल जो डिवाइसेस होते हैं वहाँ पे ये चीज़ें मतलब जो चीज़ें हैं ये सारी काम में आती है। तो वहाँ पे पूछा है कि वोल्टेज करंट और रेजिस्टेंस है उसको हम किसकी हेल्प से मेज़र करते हैं। ठीक है, तो ये हम ये एक टूल आता है बेसिकली, मल्टीमीटर बोलते हैं उसको। ठीक है, उसकी हेल्प से हम ये तीनों के तीनों चीज़ें हम क्या कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, in Excel the shortcut key for open research task pane. ठीक है, मुझे शॉर्टकट की चाहिए जिसकी हेल्प से मैं क्या कर सकता हूँ, ओपन कर सकता हूँ रिसर्च टास्क पैन को टू सर्च। इसकी हेल्प से ऑब्वियसली मैं कुछ चीज़ सर्च कर सकता हूँ ना, किसी भी मटेरियल को सर्च कर सकता हूँ। तो उसकी शॉर्टकट की पूछी है, तो इसकी शॉर्टकट की होती है हमारे पास सिंपल अल्ट प्लस क्लिक। ठीक है, सिंपली हम क्या करेंगे, अल्ट प्लस यहाँ पे क्लिक नहीं, यहाँ पे कंट्रोल आएगा बेसिकली। ठीक है, अल्ट प्लस हम क्या यूज़ करेंगे, कंट्रोल का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट आएगा करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास the shortcut key for viewing macros in Excel. ठीक है, अगर हमें एक्सेल को देखना होगा या फिर केवल पूछते हैं उसको रन करवाना होगा, है ना, तो उसके लिए शॉर्टकट कमांड कौन सी है। ठीक है, तो उसके लिए हम पढ़ते हैं अल्ट प्लस एफ एट का। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा डी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, which of the following is a private network. ठीक है, यहाँ पे बोला है कि प्राइवेट नेटवर्क कौन सा होता है, इंटरनेट, आर्पानेट, एक्स इंट्रानेट या एक्स्ट्रानेट। ठीक है, तो हमारा जो प्राइवेट नेटवर्क होता है वो कौन सा है हमारा, प्राइवेट नेटवर्क को हम क्या बोलते हैं, इंट्रानेट बोलते हैं। ठीक है, ऐसे इंटरनेट क्या होता है हमारा पब्लिक नेटवर्क होता है। ठीक है, इंटरनेट को हर कोई बंदा यूज़ कर सकता है, है ना, जैसे हम इंटरनेट यूज़ करते हैं, ठीक है, नॉर्मल यूज़र यूज़ करते हैं क्योंकि वो पब्लिक होता है, पर जो इंट्रानेट होता है वो एक प्राइवेट नेटवर्क होता है बेसिकली। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर।
फिर नेक्स्ट आ गया हमारे पास hyperlink is a, hyperlink क्या है, हमारा ऑब्जेक्ट है, होम पेज है, वेब पेज है या फिर वेबसाइट है, ठीक है। तो हाइपरलिंक होता क्या है, हमारा एक ऑब्जेक्ट होता है बेसिकली, है ना। हाइपरलिंक को हम क्या बोल सकते हैं, एक ऑब्जेक्ट होता है जिसमें हम क्या कर सकते हैं, जिसके अंदर, जिस ऑब्जेक्ट के अंदर बेसिकली हम क्या पास करते हैं, हाइपर रेफरेंसेस पास करते हैं, ठीक है, कि मुझे किस वेब पेज पे जाना है या किसी पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट के ऊपर जाना है, है ना, उसको हम क्या बोलते हैं, उस ऑब्जेक्ट बोलते हैं। हाइपरलिंक एक तरह का ऑब्जेक्ट है जिसकी हेल्प से हम मल्टीपल रेफरेंसेस के ऊपर जाते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया लाइकोस डॉट कॉम, ठीक है। लाइकोस डॉट कॉम एक्चुअल में है क्या, एक वेब ब्राउजर है, सर्च इंजन है, हाइपरलिंक है या फिर एक मेल आईडी है, ठीक है। तो लाइकोस क्या एक हमारा एक सर्च इंजन है, ठीक है। यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा बी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट आ गया था extension of H T M L five, ठीक है। एच टी एम एल फाइल की जो एक्सटेंशन है वो क्या होती है, फर्स्ट लिखा है dot H T M L, second लिखा है T dot T M L, third लिखा है डॉट एच टी एम और फोर्थ लिखा है डॉट एच टी एल, ठीक है। तो जो हमारी एच टी एम एल फाइल होती है इसके एक्सटेंशन क्या होती है, तो यहाँ पे एक्चुअल में दो आंसर करेक्ट हैं, एक तो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट और ऑप्शन हमारा सी करेक्ट है, ये दोनों एक्सटेंशन होती है हमारे एच टी एम एल जिसमें जिसमें हम एच टी एम एल को सेव कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा हम कंसीडर करते हैं डॉट एच टी एम एल को, पर डॉट एच टी एम भी हमारी एक एक्सटेंशन होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया H T M L was introduced in, ठीक है। एच टी एम एल कब इंट्रोड्यूस किया गया था, ये नाइनटीन एट्टी नाइन में, है ना। नाइनटीन एट्टी नाइन में कौन सी जनरेशन में आया था, नाइनटीन एटी नाइन से कौन सी जनरेशन स्टार्ट है हमारी, फिफ्थ जनरेशन स्टार्ट है। इसके अलावा पूछते हैं कि एच टी एम एल का फाउंडर कौन है, तो टिम बर्नर्स ली है, ठीक है। टिम बर्नर्स ली नहीं, ऑब्वियसली जिसने एच टी एम एल लैंग्वेज बनाई होगी उसी ने अपना फर्स्ट वेब ब्राउजर बनाया होगा जिसका नाम था हमारा वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है। एक तो वर्ल्ड वाइड वेब जो हम अलग यूज़ करते हैं, ठीक है, वो कंसेप्ट अलग है, पर वर्ल्ड वाइड वेब एक ब्राउज़र भी है, ठीक है। वर्ल्ड का फर्स्ट ब्राउज़र था वो, ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब। फिर नेक्स्ट आ गया इन सी, सी लैंग्वेज के अंदर बोला है कि हैश डिफाइन क्या होता है, तो हैश डिफाइन क्या होता है हमारा प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा option number first correct answer. फिर नेक्स्ट आ गया in C the delay is use to, ठीक है। सी लैंग्वेज के हम डिले फंक्शन यूज़ करते हैं सी लैंग्वेज के अंदर। अब डिले का मतलब क्या होगा, डिले का काम क्या होता है कि वो क्या करता है किसी एग्जीक्यूशन का ना किसी पर्टिकुलर टाइम के लिए थोड़ी देर के लिए डिले कर देता है बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन नंबर हमारा सेकंड करेक्ट आंसर, ठीक है, stop execution in specific interval, ठीक है। कुछ टाइम के लिए एग्जीक्यूशन क्या करेगा, बेसिकली स्टॉप करेगा, ठीक है। डिले का मतलब होता है कि थोड़ा उसको डिले करना है किसी काम को, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया ऑफिस एक्सेस 2007, ठीक है। ऑफिस का जो एक्सेस मतलब बेसिकली एम एस एक्सेस की बात की है 2007 की, उसमें बोला कि कितने डाटा टाइप होते हैं उसमें, चार, आठ, दस या दो सौ पचपन, ठीक है। तो याद रखना कितने होते हैं इसमें, मेनली हमारे दस हमारे different type of data type present होते हैं उसमें, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट आ गया हमारे पास फैक्ट, और फैक्ट फंक्शन के अंदर हमने पास किया आर्गूमेंट फोर, ठीक है। तो फैक्ट के अंदर बेसिकली आर्गूमेंट पास किया फोर, तो इसका आंसर क्या आएगा हमारा ट्वेंटी फोर, ठीक है।
क्योंकि हम, हमें पता है ना फैक्ट कैसे काम करता है, इसको फैक्टोरियल निकालना है बेसिकली, है ना। तो फैक्टोरियल कैसे निकला, four multiply by three multiply by two, है ना, मल्टीप्लाई बाई वन, ठीक है। और फोर थ्री का ट्वेल्व, ट्वेल्व टू का ट्वेंटी फोर, ठीक है। ऐसे करके इसका जो आंसर निकला है हमारा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आया हमारे पास, in Excel banded rows are present in, ठीक है। एक्सेल के अंदर हम बैंडेड रोज को उसमें किस फॉर्मेट में प्रेजेंट करते हैं, फॉर्मेट मेनू में, टेबल मेनू में, डाटा वैलिडेशन में या फिर टेक्स्ट टू कॉलम्स में, ठीक है। तो ये पूछा है कि जो हमारे बैंडेड रोज होते हैं ये हमें कहाँ पे मिलेगा ये ऑप्शन, ठीक है। तो ये हमें मिलता है टेबल मेन्यू के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या आएगा, बी करेक्ट आंसर आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, which chart illustrate comparison among individual data item, ठीक है, या फिर डाटा टर्म्स बोलते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि अगर मुझे कंपैरिजन करना होगा ना इंडिविजुअल डाटा आइटम्स पे, तो मुझे कौन सा चार्ट है जो बेस्ट है एक तरह का, pie chart, column chart, bar chart या फिर एरिया चार्ट, ठीक है। तो कंपैरिजन के लिए विद डाटा आइटम हम यूज़ करते हैं मेनली बार चार्ट का, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट आ गया to def-, to define ordering in, ठीक है। यहाँ पे लिखा है sorry no definite ordering in, यहाँ पे बोला कि नो डेफिनेट ऑर्डरिंग इन किसमें होती है, मैश टोपोलॉजी में, रिंग टोपोलॉजी में, ग्राफ में या फिर ट्री टोपोलॉजी में, ठीक है। तो ये कहाँ पे मिलेगी हमें नो डिफाइंड ऑर्डरिंग, ये हमें मिलती है ग्राफ टोपोलॉजी में, ठीक है। कि हम बताए ग्राफ में तो मल्टीपल पाथ होते हैं कि कोई भी किसी के साथ भी लिंक हो सकता है, तो उसमें एक ऑर्डर फॉलो नहीं होता है बेसिकली, है ना। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ गया हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन इज, डॉक्यूमेंटेशन होती क्या है हमारी, ठीक है। तो डॉक्यूमेंटेशन क्या होती है, एक ऐसी मतलब बोल सकते हैं हम एक ऐसी प्रोसेस होती है जहाँ पे हम कुछ इन्फॉर्मेशन बेसिकली बताते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो कैसे काम कर रहा है, है ना। तो इसको बोल सकते हैं documentation. It is a process of providing sufficient information in a program to understand its working, है ना। तो यहाँ पे क्या बनेगा ऑप्शन हमारा सेकंड ही करेक्ट आंसर बनेगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास the extension in the URL, ठीक है। यहाँ बोला कि जो हमारा एक्सटेंशन होती है यूआरएल के अंदर, in addition to its domain suffix the extra code, ठीक है। एक्स्ट्रा कोड को उसको हम क्या बोलते हैं basically, extra code stand for किसके लिए स्टैंड किया जाता है, कनाडा, यूनाइटेड किंगडम, जर्मनी या फिर ताइवान, ठीक है। तो यहाँ पे एक्चुअल में जो यहाँ पे वो आना था सर्फेक्स वगैरह, यहाँ पे ठीक ढंग से मिसप्रिंट है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक्चुअली इसका आंसर आना था जर्मनी का, ठीक है। जो हमारा आते हैं जैसे हम लिखते हैं डॉट आई एन, ठीक है, जैसे इंडिया का क्या आता है डोमेन आई एन आता है, ठीक है, यूके का आता है यूके आता है, है ना। तो यहाँ पे जर्मनी का जैसे यहाँ पे डॉट जी ई आर आना चाहिए, तो ये थोड़ा मिसप्रिंट है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या आएगा, सी करेक्ट आंसर आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया इन वीबी, मतलब विजुअल बेसिक की बात की है, modules are saved with extension, कि जो हमारे मॉड्यूल होते हैं उसको हम कौन सी एक्सटेंशन से सेव करते हैं, तो मॉड्यूल हम बेसिकली सेव करते हैं हमारे डॉट एम ओ डी से, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास इन वीवी मेथड्स आर, ठीक है। यहाँ पे बात की है जो हमारे विजुअल बेसिक में मेथड्स होते हैं, ठीक है, मेथड्स को ठीक है, यहाँ पे एक आंसर करेक्ट कर लेना, ठीक है। यहाँ पे लिखा था in V V M modules are saved with, ठीक है, मॉड्यूल को हम सेव करते हैं डॉट एक्चुअल में डॉट बी ए एस से, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या आएगा, फर्स्ट आएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, इन वी वी मेथड्स आर, ठीक है, यहाँ पे बोला है कि विजुअल बेसिक में जो हमारे मेथड्स होते हैं वो क्या होते हैं, ठीक है। तो मेथड्स एक्चुअल में क्या होते हैं, मेथड्स को हम क्या बोलते हैं, उसका अल्टरनेटिव नेम होता है फंक्शंस, ठीक है। जैसे हम किसी फर्दर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में क्या बोलते हैं कि हमने क्या बनाया, फंक्शन बनाया, फंक्शन क्रिएट किया, फंक्शन यूज़ किया, है ना। तो फंक्शन का एक दूसरा नाम होता है मेथड्स, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, इम्प्लिसिट कन्वर्जन, ठीक है। जो हमारा इम्प्लिसिट कन्वर्जन होता है उसको कौन परफॉर्म करता है, यूज़र करेगा उसको, कंपाइलर, इंटरप्रेटर या फिर प्रोसेसर, ठीक है। तो इम्प्लिसिट कन्वर्जन का काम करता है हमारा कंपाइलर, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन में क्या बनेगा, ऑप्शन हमारा सेकंड आएगा करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, मैग्नेटिक टेप इज, जो हमारा मैग्नेटिक टेप होता है वो क्या होता है हमारा, विजुअली ऐड होता है, ऑडियो ऐड होता है, ऑडियो विजुअल एड होता है या फिर कम्युनिकेशन एड होता है, ठीक है। तो एक्चुअल में जो हमारा मैग्नेटिक टेप होता है इसको मेनली जैसे हम पढ़ते हैं ना, तो पुराने जो हम वो यूज़ करते थे, ठीक है, जहाँ पे हम वो डिस्क वगैरह डालते थे मेनली, ठीक है, जो हमारे जहाँ पे मेनली म्यूज़िक वगैरह सुनते थे, है ना। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा ऑडियो ऐड के लिए, ठीक है। जो होते थे हमारे जो पुराने जो मैग्नेटिक जो होती थी, ठीक है, मैग्नेटिक जो हम वो क्या बोलते हैं डिस्क वगैरह यूज़ करते थे, ठीक है, मैग्नेटिक टेप वगैरह यूज़ करते थे, जहाँ पे हम वो रील्स ही मिलती थी हमें, है ना, वो क्या होती है हमारे एक तरह के मैग्नेटिक टेप्स ही होती थी बेसिकली, है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, the minimum number that can be represented by eight bit, ठीक है। तो सबसे जो मिनिमम नंबर है जिसको हम एट बिट में रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो क्या है, minus twenty seven, minus twenty six, minus twenty four या फिर ट्वेंटी टू, ठीक है। तो याद रखना जो सबसे कम है, ठीक है, उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो कितना आएगा हमारा माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा फर्स्ट करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, अस्काई डेवलपमेंट, ठीक है। जो हमारा अस्काई कोड एक्चुअल में कौन से साल में डेवलप किया गया था, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ अट्ठाठ, उन्नीस सौ बहत्तर या फिर उन्नीस सौ छिहत्तर में। तो यार हाँ, जो हमारा अस्काई था ये हमारा नाइनटीन सिक्सटी थ्री में क्या हुआ था, डेवलप हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या आएगा, फर्स्ट ही करेक्ट आंसर आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, world first binary digital computer, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट है कि दुनिया का फर्स्ट बाइनरी डिजिटल कंप्यूटर कौन था हमारा, एप्पल था, जेड वन था, क्रे था या फिर एक्स वन था, ठीक है। तो जो हमारा फर्स्ट बाइनरी डिजिटल कंप्यूटर था ये था हमारा जेड वन, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा सेकंड आएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, C D ROM was developed by, जो हमारा सी डी रोम था इसको किसने डेवलप किया था, इप्सन ने, फिलिप्स ने, सोनी या सोनी और फिलिप्स दोनों ने, ठीक है। तो सी डी रोम एक्चुअल में ये बना था हमारा, सोनी और फिलिप्स ने दोनों ने इसको बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा ऑप्शन हमारा डी करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट आ गया हमारे पास Intel eighty three eighty six was developed by, ठीक है। इंटेल का एक एक्चुअल में ये माइक्रोप्रोसेसर या फिर इसको चिप बोलो एक तरह का, ठीक है, माइक्रोप्रोसेसर है मेनली है। तो ये किस किस कंपनी ने बनाया था, आई बी एम ने, मैकिंटोश ने, सीडैक ने या फिर माइक्रोसॉफ्ट ने, ठीक है। तो एक्चुअल में ये बना था हमारे आईबीएम सिस्टम के लिए, ठीक है। एक्चुअल में क्वेश्चन ये आना चाहिए था कि इंटेल का जो ये चिप है किस सिस्टम में यूज़ किया गया था, ठीक है, या फिर किसके लिए बना था ये, है ना। तो ये आईबीएम का जो एक सिस्टम था उसके अंदर यूज़ किया गया था, ठीक है। आईबीएम की कई बार फुल फॉर्म पूछते हैं, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, है ना। और मैकिनटोश क्या हमारा एप्पल का एक जो हमारा <clears throat> जी यू आई बेस्ड हमारा सिस्टम है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, the first fully transistorised computer. तो जो हमारा फर्स्ट फुल्ली ट्रांजिस्टराइज्ड कंप्यूटर कौन था हमारा एक, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इसका आंसर था ट्राइडिक, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा क्वेश्चन हमारा सी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, हाइपर थ्रेडेड पी फोर, ठीक है, यहाँ पे लिखा है hyper threaded P four cable was introduced by, ठीक है। एक्चुअल में एक केबल थी, ये इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था, लिनक्स ने, आईबीएम ने, इंटेल ने या फिर साइरिक्स ने, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको डेवलप किया था हमारे इंटेल ने, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, सी करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट आ गया सीसीडी स्टैंड फॉर, इसको बोलते हैं हम चार्ज कपल्ड डिवाइस, है ना। सी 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 डी क्या होता है हमारा, चार्ज कपल्ड डिवाइस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या ऑप्शन बनेगा हमारा, ऑप्शन नंबर डी आएगा करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया एसिड रेफर टू, ठीक है। एसिड प्रॉपर्टी हम बेसिकली कहाँ पढ़ते हैं, हमारे डाटाबेस के अंदर पढ़ते हैं, है ना। एसिड प्रॉपर्टी जब हम ट्रांजैक्शन कंट्रोल एक्शन में पढ़ते हैं तो वहाँ पे एक प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं, उससे पहले उनको बोलते हैं हम एसिड प्रॉपर्टी, ठीक है। तो एसिड की यहाँ पे फुल फॉर्म पूछी है, इसकी फुल फॉर्म होती है एटॉमिसिटी, कंसिस्टेंसी, आइसोलेशन एंड ड्यूरेबिलिटी, है ना। तो यहाँ पे क्या बनेगा ऑप्शन हमारा सी आएगा करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, to see the SQL buffer content with, ठीक है। अगर मुझे एसक्यूएल के बफर, अब एक्चुअली एक मेमोरी है उसके मुझे कंटेंट देखने होंगे तो मैं किसकी हेल्प से दे सकता हूँ बेसिकली, तो उसको हम लिस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, सेकंड आएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। एसक्यूएल बफर के जो भी कंटेंट हो गए उसको मैं लिस्ट की हेल्प से देख सकता हूँ। फिर नेक्स्ट आ गया हमारे पास इन एसक्यूएल डेट फॉर्मेट, यहाँ पे एसक्यूएल के अंदर बोला है कि डेट फॉर्मेट यूज़ किया परसेंटेज वाई, तो ये हमें क्या रिटर्न में करेगा, करंट ईयर रिटर्न करेगा, year in four digit, year in two digit या ईयर इन थ्री डिजिट, ठीक है। तो परसेंटेज जो कैपिटल वाई है ये रिटर्न करते हैं हमें ईयर, और ये रिटर्न करता है फोर डिजिट में, ठीक है। तो यहाँ पे बनेगा ऑप्शन हमारा सेकंड करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास द ब्लॉब, ठीक है, ब्लॉब सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास the blob data type hold, ठीक है। जो हमारा ब्लॉब डाटा टाइप है वो कितना मतलब जो <clears throat> करेक्टर्स है उनको होल्ड कर सकता है। तो फर्स्ट लिखा है यहाँ पे 255, सेकंड लिखा है पैंट पाँच सौ पैंतीस, थर्ड लिखा है 255 बाइट और फोर्थ लिखा है पैंट पाँच सौ पैंतीस बाइट, ठीक है। तो एक्चुअल में ये स्टोर करता है in the form of bytes, ठीक है। एक्चुअल में ये मेमोरी है तो in the form of bytes ये स्टोर करता है, तो स्टोर करता है six five five three five of byte, ठीक है। तो यहाँ पे बनेगा ऑप्शन हमारा डी करेक्ट आंसर, ठीक है। ब्लॉब की ये बार फुल फॉर्म पूछ लेते हैं, बाइनरी लार्ज ऑब्जेक्ट, है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, in SQL the break command is use to, ठीक है, ब्रेक कमांड हम किसके लिए यूज़ करते हैं एसक्यूएल के अंदर? सप्रेस करते हैं डुप्लीकेट वैल्यू, सेकंड लिखा है suppress duplicate value in row, third लिखा है ब्रेकिंग कॉलम, फोर्थ लिखा है suppress duplicate values in column, ठीक है। तो ब्रेक कमांड का एक्चुअल में हम यूज़ करते हैं कि कॉलम्स में डुप्लीकेट वैल्यू ना आ जाए, है ना। तो यहाँ पे आएगा suppress duplicate values in column, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या बनेगा, डी आएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ गया in SQL insert statement is use to, SQL के अंदर हम इंसर्ट स्टेटमेंट का यूज़ क्यों करते हैं? फर्स्ट आ गया insert information into database, second आ गया इंसर्ट टेबल, थर्ड आ गया इंसर्ट रो, फोर्थ आ गया इंसर्ट कॉलम, है ना। तो इंसर्ट स्टेटमेंट का हम मेनली यूज़ क्यों करते हैं कि मुझे किसी भी मतलब कोई इन्फॉर्मेशन एक्चुअल में ऐड करनी है या फिर कोई डाटा ऐड करना है अपने डाटाबेस के अंदर या फिर टेबल के अंदर, है ना। तो यहाँ पे क्या बनेगा, फर्स्ट ऑप्शन ही क्या आएगा correct answer, insert information into a database. Next आ गया हमारे पास M S I L refers to, ठीक है, M S I L refers to इसको बोलते हैं माइक्रोसॉफ्ट इंटरमीडिएट लैंग्वेज, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बनेगा ऑप्शन हमारा बी करेक्ट आंसर। नेक्स्ट आ गया हमारे पास, हाँ, यहाँ पे एक, एक मतलब एक एक्चुअल में एक फाइल दे रखी है, ठीक है। ये पूछा है कि ये किसके लिए यूज़ होती है, इंसर्टिंग असेंबली टूल, सेकंड लिखा है इंसर्टिंग कैशे, थर्ड लिखा है इंसर्टिंग यूटिलिटीज़, फोर्थ लिखा है इंसर्टिंग इंटरमीडिएट लैंग्वेज, ठीक है। तो याद रखना एक्चुअल में जो ये मतलब फाइल है इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, कैशे को मतलब जो भी कंटेंट होता है वो कैशे में क्या होते हैं, इंसर्ट होते हैं, ठीक है। तो इंसर्टिंग कैशे, तो यहाँ पे बनेगा ऑप्शन हमारा सेकंड करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, releasing unreferenced object from the memory is called, ठीक है। अगर मुझे कह रहा हूँ अनरेफरेंस्ड ऑब्जेक्ट, ठीक है, मेमोरी से मैं हटा रहा हूँ, इसको हम क्या बोलते हैं, गार्बेज कलेक्शन बोलेंगे, थ्रेड बोलेंगे, ग्लोबल कलेक्शन बोलेंगे, असेंबली कलेक्शन बोलेंगे, ठीक है। तो ये हमारा एक जावा लैंग्वेज का एक कंसेप्ट है। तो जो भी हमारे अनरेफरेंस्ड ऑब्जेक्ट होते हैं इसको हम क्या करते हैं, एक प्रोग्राम होता है जावा मतलब सॉरी गार्बेज कलेक्शन, वो क्या करता है, इससे जो फ्री मेमोरी होती है इसको क्या करता है, अनरेफरेंस जो भी मतलब मेमोरी होगी उसको क्या करता है, रिलीज कर देता है एक तरह का, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट आएगा करेक्ट आंसर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया इन डॉट नेट, ठीक है। यहाँ पे बोला है कि डॉट नेट, तो यहाँ पे पूछा है कि डॉट नेट क्या डिनोट करता है, करेंसी को, डबल को, लॉन्ग को या फिर स्ट्रिंग को, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन आएगा ये आएगा option number D correct answer. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, in VB the inbuilt class with errors are called, ठीक है। जो हमारी एक इनबिल्ट क्लास है उसमें कुछ एरर्स भी हैं, उसको हम क्या बोलेंगे, बग बोलेंगे, डिबग बोलेंगे, एक्सेप्शन बोलेंगे या परसेप्शन बोलेंगे, ठीक है। तो याद रखना इसको हम क्या बोलते हैं, एक्सेप्शन बोलते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, द डाटा अडेप्टर ऑब्जेक्ट, जो हमारा डाटा अडेप्टर ऑब्जेक्ट होता है ये क्या होता है हमारा, उसके बारे में पूछा है। तो ये होता है हमारे पास, ये हमें ब्रिज प्रोवाइड करता है between data set and data source, ठीक है। तो यहाँ पे आएगा ऑप्शन हमारा फर्स्ट, यहाँ पे क्या है, करेक्ट आंसर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, in dot net modification method is otherwise called as, ठीक है। जो हमारे डॉट नेट के अंदर मॉडिफिकेशन मेथड होता है उसको हम क्या बोलते हैं फर्दर, लेट मेथड बोलेंगे, गेट मेथड बोलेंगे, मोड मेथड बोलेंगे या फिर चेंज मेथड बोलेंगे, ठीक है। तो याद रखना जो हमारा मॉडिफिकेशन मेथड होता है, ठीक है, इसको हम अल्टरनेटिव के बार गेट मेथड भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे बनेगा option number second correct answer, ठीक है। फिर लास्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास, the keyword sorry keyword dim, यहाँ पे बोला है कि डिम एक कीवर्ड होता है, उसका क्या यूज़ है, स्टैटिक फील्ड के लिए, इंटीजर फील्ड के लिए, कैरेक्टर फील्ड के लिए या फिर फ्लोट फील्ड के लिए, ठीक है। तो डिम एक्चुअल में क्या होता है, ये हमारा कीवर्ड होता है। तो मैंने कहा यहाँ पे पूछा था सिंपली ना कि जो हमारा डिम कीवर्ड होता है ना, ठीक है, तो किसके लिए ऑप्शनल होता है ये, ठीक है। तो डिम कीवर्ड किसके लिए ऑप्शनल होता है ये हमारा, जितने हमारे स्टैटिक फील्ड्स हमने को डिफाइन कर दी ना, तो वहाँ पे डिम कीवर्ड हम यूज़ करें ना करें वो हमारी फिर बाद में ऑप्शनल आ गया एक तरह का, ठीक है। ऑप्शनल चीज़ है कि उसको हम यूज़ करें ना करें वो हमारी अपनी मर्जी है, ठीक है। तो जब भी हम डिम कीवर्ड यूज़ करेंगे किसमें ये ये एक्चुअल में कौन सी लैंग्वेज के अंदर आता है हमारे पास, वी बी वी बी के अंदर, ठीक है, विजुअल बेसिक के अंदर। तो उसमें अगर हमने स्टैटिक फील्ड एक डिक्लेयर कर दी है तो वहाँ पे हमारा अपनी मर्जी है कि हम डिम यूज़ करें या फिर यूज़ ना करें, ठीक है। ठीक है guys, thank you so much, have a great day.